Good morning dear student. Welcome back to online classes. I hope you all are safe. आज हम पढ़ेंगे लेसन नंबर फाइव। बुक में इलेवन दिया हुआ है, इसको कट करके यहाँ पे फाइव लिखना है। Lesson number five Hindi grammar की बुक से मैं आपको बताऊंगी। Lesson number five, page number twenty. Lesson का नाम है वचन। वचन वचन किसे कहते हैं बच्चों? वचन संज्ञा या सर्वनाम संज्ञा का जो बोध कराता है उसे हम क्या कहते हैं? वचन कहते हैं। हिंदी में वचन कितने प्रकार के होते हैं? दो प्रकार के, एक वचन और बहुवचन। वचन क्या होता है? जिस शब्द के जिस रूप से संज्ञा या सर्वनाम के एक अथवा अधिक होने का पता चले उसे हम क्या कहते हैं? वचन कहते हैं। जैसे यहाँ पे दिया हुआ है राम, राम, सीता और लक्ष्मण, बंदर, अनेक बंदर। एक चीज है उसे डबल बनाया है, अनेक बनाया है। एक चीज के लिए जो यूज होता है वह एक वचन, और एक से जो अधिक वस्तुओं का बोध कराता है वह है बहुवचन। तो लड़की एक है तो ये एक वचन, नहीं बहुत सारी लड़की है तो बहुवचन। ऊपर के चित्र में राम, बंदर और लड़की का संख्या में एक होने का बोध करा रहे हैं और दूसरी ओर प्रत्येक चित्र के सभी एक से अधिक होने की संख्या का पता चलता है। व्याकरण में संज्ञा को वचन कहते हैं। इसी प्रकार संज्ञा एक भी हो सकती है और एक से अधिक भी। तो वचन किसे कहते हैं बच्चों? शब्द के जिस रूप से हमें संज्ञा या सर्वनाम के एक अथवा अधिक होने का पता चले उसे हम क्या कहते हैं? वचन कहते हैं। वचन हिंदी में कितने प्रकार के होते हैं? वचन के भेद, काइंड्स ऑफ द नंबर. वचन दो प्रकार के होते हैं। पहला है एक वचन सिंगुलर नंबर, बहुवचन प्लूरल नंबर। एक वचन, जिस शब्द से एक वस्तु या प्राणी का बोध हो उसे एक वचन कहते हैं, जैसे लड़का, लड़की, गाय आदि। बहुवचन, जिस शब्द से एक से अधिक वस्तु या प्राणियों का बोध हो उसे बहुवचन कहते हैं, जैसे लड़के, लड़कियां, गाय, दो पेन आदि। ठीक इसी प्रकार वचन के कितने भेद होते हैं बच्चों? दो प्रकार होते हैं, दो भेद होते हैं, एक वचन, बहुवचन। जिससे एक चीज, एक जात, एक वस्तु का या प्राणी का बोध हो एक वचन, जिससे एक या अधिक वस्तुओं या प्राणियों का बोध हो वह बहुवचन। एक चीज एक वचन और बहुत सी चीजें बहुवचन। ठीक इसी प्रकार तितली उड़ रही है, ये एक वचन में है, और इसी प्रकार रूप बदल जाएगा तो तितलियां उड़ रही है। कुत्ता भौंक रहा है, कुत्ते भौंक रहे हैं। कभी-कभी बहुवचन में संज्ञा का रूप नहीं बदलता है। सेब मीठा है, सेब मीठे हैं। आदमी जा रहा है, आदमी जा रहे हैं। ठीक इसी प्रकार इसमें कुछ दिए हुआ है बुक के अंदर पेज नंबर ट्वेंटी वन पे, इसको फिर से आपको रीड करना है। हम जिसका आदर करते हैं वह एक भी हो तो उसके लिए बहुवचन प्रयोग करते हैं। दादाजी बैठे हैं, ये मेरी माताजी है।
तो इसी प्रकार ठीक बहुत से वर्ड दिए हुए आपकी बुक के अंदर तो आपको पढ़ के इसको समझना है और आपको कुछ भी डाउट है तो मुझे पूछना है। जैसे पंखा, पंखे, एक वचन में पंखा बहुत से होंगे तो पंखे, दीवार, दीवारें, दवात, दवाते, थाली, थालियाँ, डाली, डालियाँ, पाठशाला, पाठशालाएँ, सड़क, सड़कें, बच्चा, बच्चे। तो इसी प्रकार हमको वचन किसे कहते हैं बच्चों? आज का चैप्टर था हमारा वचन। वचन जिससे हमें संज्ञा या सर्वनाम के एक अथवा अधिक होने से, होने का पता चले, उसे हम वचन कहते हैं। वचन दो प्रकार के होते हैं, एक वचन, बहुवचन। एक वचन जिससे हमें एक, जिस शब्द से हमें एक वस्तु या प्राणी का बोध हो, एक वचन, और जिससे हमें एक से अधिक वस्तुओं का वस्तुओं या प्राणियों का बोध हो, वह बहुवचन। जैसे लड़का एक वचन है तो बहुवचन में अपन इसको क्या पढ़ेंगे? लड़के। ठीक इसी प्रकार आपको इस चैप्टर को समझना है और आपको कुछ भी डाउट है तो मुझे पूछना है। धन्यवाद।